हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
दोस्तों, आपके कभी ना कभी दिमाग में आया होगा कि जो लोग स्पेस में जाते हैं क्या उनको कैसे तैयार किया जाता होगा, कैसे उनको ट्रेनिंग दी जाती होगी, कैसे वो स्पेस में इतने दिनों तक रह लेते हैं। चाहे नील आर्मस्ट्रॉन्ग की बात करें, सुनीता विलियम्स की बात करें, कल्पना चावला की बात करें, राकेश शर्मा जी की बात करें, अभी हाल ही में गगनयान में भी हमारे देश से सेना से कई लोगों को रूस भेजा गया था ट्रेनिंग के लिए, तो वो जाकर क्या ट्रेनिंग करते थे। तो आज इसी विषय के बारे में हम पर्दा साफ करेंगे कि भाई क्या ऐसा तरीका है जिसके जरिए Astronauts को तैयार किया जाता है और फिर इनको स्पेस में भेजा जाता है। तो NASA किस मॉड्यूल को फॉलो करता है, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे और इसकी जरूरत ही क्यों पड़ती है इसको भी समझेंगे। तो कुछ आर्टिकल्स लिए हमने, उसका भी समझेंगे कि उसमें क्या बताया गया है और उसके आधार पर मैं आपको थोड़ा पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन के जरिए बताऊंगा कि कैसे ये हो पाता है, उसकी जरूरत क्यों होती है। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं। तो इसमें एक टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है जिसमें बताया गया है कि how NASA train its astronauts space walk, survival and more. यानी कैसे जब स्पेस में भेजा जा रहा है, अंतरिक्ष में भेजा जा रहा है, तो वहां पर पृथ्वी जैसा आवास तो है नहीं, वहां पर हमारे जैसा हैबिटेट तो है नहीं, और बिना वैसे हैबिटेट के कैसे वो लोग वहां पर सरवाइव कर जाते हैं। उनको स्पेस सूट्स पहनने होते हैं, इसके अलावा ऊपर जाने पर Spacewalk करना पड़ता है क्योंकि वहां पर गुरुत्वाकर्षण बल जो है वो पृथ्वी जैसा नहीं है। तो इसमें क्यों अंतर आता है इसको भी थोड़ा सा समझेंगे। तो ये कैसे वहां जाकर आसानी से अपने आप को ढालते हैं उस परिस्थिति में, तो उस ढाल की परिस्थिति में क्या इनको परीक्षण के दौरों से गुजरना होता है, आज हमारा फोकस इसी विषय पर है। तो बहुत गहराई से इसको समझेंगे। ये आपके लिए जीएस पेपर थ्री के टेक्नोलॉजी वाले पार्ट से इंपॉर्टेंट हो जाता है, mains exam point of view से भी, और ये टॉपिक जो है इसी को अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी हम कहेंगे। हालांकि ये जो ट्रेनिंग है ये ट्रेनिंग डिफेंस में भी दी जाती है। हमारे कई तरह के जो नौसेना है, वायुसेना है, उसमें भी इस तरह की कुछ ट्रेनिंग दी जाती है, लेकिन पूरी ट्रेनिंग नहीं दी जाती। Astronauts को जो ट्रेनिंग दी जाती है वो एक अलग लेवल की ट्रेनिंग होती है। तो वो क्या होती है इसके बारे में क्यूरियोसिटी भी होती है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको एग्जाम में आएगा। तो आसानी से उसको कैसे समझें और कैसे एग्जाम में लिख कर आएँ उसको हम समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करेंगे। शुरुआत करने से पहले आप लोगों के लिए एक बड़ी ही महत्वपूर्ण चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि आप जब मेंस का पेपर देंगे ना, तो मेंस का पेपर आपका होगा साढ़े सत्रह सौ नंबर का। इस साढ़े सत्रह सौ में से आपके जीएस के चार पेपर होंगे, जिसमें जीएस पेपर वन में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सोसाइटी, इतिहास, भूगोल, समाज आ जाएगा। जीएस पेपर टू में पॉलिटी है, सम, आपका संविधान के बारे में पढ़ना है, राज व्यवस्था के बारे में पढ़ना है, आपका प्रशासन है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध आ जाएगा इसके अंतर्गत, और सामाजिक न्याय आएगा, सोशल जस्टिस आएगा। जीएस पेपर थ्री जब पढ़ेंगे आप तो टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी, अर्थव्यवस्था, आंतरिक सुरक्षा, आपदा प्रबंधन और पर्यावरण पारिस्थितिकी है। जीएस पेपर फोर जब देखेंगे तो नीति शास्त्र है। ये चारों पेपर ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं, तो ढाई सौ नंबर के अनुसार ये आपका हो गया हजार नंबर का। बचे आपके साढ़े सात सात सौ नंबर। इस साढ़े सात सौ में से ढाई सौ नंबर का आता है आपका निबंध, तो ढाई सौ निबंध है, तो ये हो गया आपका साढ़े बारह सौ नंबर। लेकिन जो बचे हुए पाँच सौ नंबर हैं वो पाँच सौ नंबर हैं आपके ऑप्शनल के। वही ऑप्शनल तैयार करना तो ज़रूरी है, और ऑप्शनल आपको अगर आप अभी से तैयारी शुरू कर रहे होंगे तो नेक्स्ट ईयर आपका अगस्त माह में, अगस्त महीने में आपकी मेंस की परीक्षा है, तब तक आपको मुख्य परीक्षा के लिए ऑप्शनल भी तैयार करना है। और हिंदी माध्यम में अगर आप ऑप्शनल ढूंढना चाह रहे हैं तो StudyIQ आपके लिए वैकल्पिक विषय चार विषयों में लेकर आया है, जिसमें आपको इतिहास, राजनीति विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध जिसको PSIR कहा जाता है, भूगोल, ज्योग्राफी, इसके अलावा हिंदी साहित्य, हिंदी लिटरेचर, ये चारों ही हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स के लिए विशेष तौर पर अवेलेबल है, जिससे आप 500 नंबर स्कोर कर सकते हैं। मेरा कोड है मनीष लाइव, इसको यूज़ करेंगे तब जाकर आपको ये फीस पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगी। तो आप लोग तैयारी कर रहे हैं और इस दौर पर हैं आप कि भाई आपको ऑप्शनल आप चूज़ कर चुके हैं और इनमें से आपका कोई ऑप्शनल है तो जल्दी से जाइए और ऐप या वेबसाइट पर StudyIQ के ये आपको बैचेस मिल जाएंगे। सारे बैचेस 17 जून से स्टार्ट होने वाले हैं, यानी प्रीलिम्स के एक दिन बाद। 16 तारीख को प्रीलिम्स है UPSC का, उसके नेक्स्ट डे सारे बैचेस लाइव हो जाएंगे। तो इसमें आप लाइव क्लासेस देख पाएंगे, फैकल्टी से इंटरेक्ट कर पाएंगे और अपना सब्जेक्ट मजबूत कर पाएंगे। तो जल्दी से आप जाकर इसको देख सकते हैं। अब सवाल उठता है ये साढ़े बारह सौ नंबर कैसे प्रिपेयर करें? तो साढ़े बारह सौ नंबर प्रीलिम्स, मेंस, मेंटोर, ये सारी फीचर्स वाला हमारा एक और बैच है जिसको ऑनलाइन बैच कहा जाता है। ये फाउंडेशन बैच है। इस फाउंडेशन बैच के जरिए आप साढ़े बारह सौ नंबर को प्रिपेयर करेंगे, प्रीलिम्स के लिए तैयारी करेंगे और सी सैट की तैयारी करेंगे। करंट अफेयर्स प्रोग्राम है इसका हिस्सा। इसमें आपको पूरे समय एक मेंटोर मिला रहेगा जिससे आप हर तरह से डिस्कशन कर सकते हैं। 18 बुक्स का सेट आपके घर पर डिलीवर होगा जिसमें सारे जीएस की किताबें होंगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक्स होंगी। इसके अलावा आपको हर क्लास के नोट्स, क्रक्स, ये सारी फीचर्स भी आपको टेस्ट सीरीज वगैरह भी इसमें इजीली अवेलेबल रहती है। ये बैच जो है आपको देखने मिलेगा कि इसकी क्लासेस 10 जून से स्टार्ट हो गई हैं। तो 10 जून से बैचेस शुरू हो गया है और इसमें ओरिएंटेशन क्लासेस ही आपकी निकली हैं। तो इस बैच को आप जाकर जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस खास बैच में ये चीज़ है कि आपको दिल्ली आकर मेंस की तैयारी करना विदाउट एनी कॉस्ट आपको ये बैच मिल पाता है। हालांकि आप दिल्ली अभी से भी आ सकते हैं, 17 जून से हमारा एक करोल बाग में ब्रांच में एक बैच शुरू हो रहा है और प्रयागराज में 14 तारीख से शुरू हो रहा है। ये दो ऑफलाइन सेंटर्स हैं हमारे, जहां पर ऑफलाइन भी क्लासेस आप ले सकते हैं। लेकिन ऑनलाइन बैच की फीस काफ़ी कम है, 27,999 में सारे फीचर्स मिलते हैं। 18 बुक्स का सेट आपके घर डिलीवर हो जाता है। इसमें भी आपको बुक्स के सेट मिलते हैं, बट ये आपको दिल्ली आना होगा। तो इसकी फीस है 99,999। आप दिल्ली आकर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें एक एमआरपी प्रोग्राम है जिसमें दिल्ली आने का जो खर्चा है StudyIQ आपका लेता है और आपको एक डिसिप्लिन वे में तैयारी करता है। तो अगर आप लोग इस स्टेज में हैं कि आपने नेक्स्ट ईयर पेपर 25 मई को देना है, तो जल्दी से जाइए ऐप या वेबसाइट पर और इस बैच को एनरोल कर लीजिए। मनीष लाइव मेरा कोड है, बैच सर्च करेंगे आप तो GS foundation P2I batch Hindi में सर्च करिएगा, आपको मिल जाएगा। अगर कहीं पर भी कोई छोटी दिक्कत भी आए तो ये मेरा इंस्टा आईडी है, इस इंस्टा आईडी पर आकर आप मैसेज डाल देंगे, या कोई और टॉपिक रिलेटेड भी आपको डाउट आता है तो यहाँ पर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये मेरी टेलीग्राम आईडी है, इससे आपको लेक्चर की पीडीएफ्स वगैरह और बाकी अपडेट्स भी मिलती रहती हैं। चलिए हम टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक पे हम जो बात कर रहे थे वो NASA की बात कर रहे थे कि NASA कैसे अपने Astronauts को तैयार करता है, कैसे ये अपने Astronauts को तैयार करता है ताकि वो स्पेस में जाएं, अंतरिक्ष में जाएं और वहां पर आसानी से अपने आप को उन परिस्थितियों में ढाल लें और कुल मिलाकर वो सरवाइव कर पाएं। तो NASA कैसे अपने Astronauts को प्रशिक्षण देता है, कैसे उनको ट्रेन करता है, इसकी बात हम करेंगे। अब भाई इनको ट्रेनिंग की ज़रूरत ही क्यों पड़ती है, इसकी अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, अगर आप पृथ्वी पर देखें तो इसमें एक बहुत बड़ा विषय आ जाता है जिसको गुरुत्वाकर्षण कहा जाता है। और गुरुत्वाकर्षण की जब हम बात करते हैं, ग्रेविटेशन की बात करते हैं, तो ग्रेविटेशन के बारे में हमको जिस व्यक्ति ने बताया उस व्यक्ति का नाम न्यूटन था। और न्यूटन ने एक लॉ दिया। न्यूटन के नियम के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो ग्रेविटेशन फोर्स का एक नियम दिया था। जैसे ही एक इंसान है, इंसान का हम द्रव्यमान मान लेते हैं m2, ये पृथ्वी का द्रव्यमान m1 है। तो न्यूटन के ग्रेविटेशन लॉ के अनुसार, गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार, हर एक वस्तु एक एक दूसरे पर क्या लगाती है, बल लगाती है। जैसे हम पृथ्वी पर एक बल लगा रहे हैं, पृथ्वी हमारे ऊपर बल लगा रही है। और गुरुत्वाकर्षण बल को विश्व का सबसे कमजोर बल कहा जाता है। ये सबसे वीकेस्ट फोर्स की श्रेणी में आ जाता है। लेकिन इसके लिए न्यूटन ने जो नियम बताया वो ये बताया कि आप दोनों द्रव्यमानों का गुणनफल कर दीजिए और इनके बीच में जो दूरी है इसको नीचे लिखकर उसका स्क्वायर कर दीजिए, तो ये आपको क्या आ जाएगा, गुरुत्वाकर्षण बल आ जाएगा। आप कहेंगे ठीक है, इससे क्या फर्क पड़ता है? भाई इसी के आधार पर हमें पता चलता है कि पृथ्वी हमें अपनी ओर खींच रही है और इसी को आप गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, जिसकी संख्या आप पृथ्वी पर 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर कहते हैं। जब आप चंद्रमा पर जाते हैं तो चंद्रमा पर जाने पर इसी जी की संख्या एक बटा छः हो जाती है जितनी पृथ्वी पर है। तो ऐसा क्यों होता है भाई? इसलिए होता है क्योंकि जब आप पृथ्वी से दूर जा रहे होते हैं तो पृथ्वी से दूर जाने पर आपकी पृथ्वी से दूरी जो है वो बढ़ती जाती है और दूरी बढ़ती जाएगी तो ये संख्या क्या होगी, बढ़ती जाएगी। और अगर संख्या बढ़ रही है उसका स्क्वायर भी बढ़ता जाएगा। तो अगर नीचे कोई संख्या बढ़ रही है, जैसे एक बटा दस है तो ये संख्या आएगी जीरो पॉइंट वन, और एक बटा सौ है तो ये संख्या आएगी जीरो पॉइंट जीरो वन। तो ये संख्या क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। तो ऐसे ही होता है कि गुरुत्वाकर्षण बल भी पृथ्वी से दूर जाने पर घटता जाता है। जैसे हम चंद्रमा पर बात कर रहे हैं तो ऐसे ही जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं जब वो स्पेस में जाते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल में तब्दीली होगी, साथ साथ तापमान में तब्दीली होगी, दाब में तब्दीली होगी। उन सारी परिस्थितियों के अनुसार उनको अपने शरीर का तापमान भी नियंत्रित रखना है, अपने आप को सरवाइव भी करना कराना है और एक स्वस्थ तरीके से रहना है। तो ये कैसे कर पाते हैं? तो इसके लिए इनको एक प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है, जिसको Astronaut Training दी जाती है, एस्ट्रोनॉट ट्रेन कहा जाता है। और ये NASA देता है और NASA के साथ साथ विश्व भर की अलग अलग स्पेस एजेंसीज देती हैं। लेकिन आज हम NASA के टेक्सास में जो इनका ट्रेनिंग सेंटर है वहां पे किस तरीके से लोगों को तैयार किया जाता है उसकी थोड़ी सी समीक्षा करेंगे। तो देखिए, जब लोगों को ट्रेन किया जाता है तो इसके अंतर्गत आठ मॉड्यूल को फॉलो किया जाता है। क्या आठ मॉड्यूल होते हैं? जैसे आपने NASA के साइंटिस्ट के तौर पर ज्वाइन किया तो जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे तो आपको इन ट्रेनिंग्स का हिस्सा होना पड़ेगा और आपको चीजें सिखाई जाएंगी। जैसे इसी ट्रेनिंग का एक हिस्सा होता है जिसको हाइड्रो लैब ट्रेनिंग कहा जाता है। एक पानी का बक्सा होता है, उसमें आपको स्पेस सूट पहनना होता है और स्पेस सूट पहनकर आप इसमें चलेंगे। इसको आप कहते हैं हाइड्रो लैब परीक्षण। टेस्टिंग भी होती है ये और ट्रेनिंग भी होती है, दोनों। इसकी टेस्टिंग भी कराई जाती है, परीक्षण भी कराया जाता है और परिशिक्षण के लिए भी जरूरी होता है। तो ये भी बड़ा ही महत्वपूर्ण है जिसमें पानी के अंदर कैसे चलना है, क्योंकि पानी के अंतर्गत आपको देखने मिलेगा कि हम इतने फ्रीली मूव नहीं कर पाते हैं। जैसे हम हवा सामान्य तरीके से हम तो ज़मीन पे रहते हैं, हम पानी के अंदर तो नहीं रहते हैं। तो इनको एक ये भी चीज़ सबसे पहले स्पेस सूट पहनाकर हाइड्रो लैब ट्रेनिंग कराई जाती है। जैसे स्कूबा डाइविंग कई लोग करते हैं पानी के अंतर्गत जाकर, जैसे मालदीव्स, मॉरिशस, लक्षद्वीप, हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी स्कूबा डाइविंग की थी। तो स्कूबा डाइविंग जैसा ये होता है, ये सबसे पहली ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। तो NASA ने अपने सेंटर्स बना रखे हैं, वहां पर साइंटिस्ट को ट्रेन किया जाता है। तो ये तो हो गया पानी की ट्रेनिंग। एक होती है हवा में जाने से पहले की ट्रेनिंग। तो हवा में जाने से पहले क्या करते हैं कि एक सिमुलेशन बनाते हैं। जैसे कि भाई आप गाड़ी चला रहे हो, अब गाड़ी पर आप बैठे, आप कार चलाना सीख रहे थे, अब कार चलाने में आपको स्टीयरिंग बताई गई, सबसे पहले आपको क्लच बताया गया कि पहले यहाँ क्लच है, फिर ब्रेक है, फिर एक्सीलेटर है। आजकल ऑटोमेटिक गाड़ियाँ आ रही हैं तो उसमें क्लच होता ही नहीं है और साथ साथ गियर भी नहीं होता है। लेकिन अगर आप लोगों ने कार वगैरह सीखी होगी तो क्लच के साथ कैसे गियर को लगाना है ये सब सिखाया जाता है आपको। लेकिन एटलीस्ट लोगों को पहले पता हो कि गियर किसको कहेंगे, किसको ब्रेक कहाँ है। तो उसके लिए जैसे कई मारुति वगैरह जैसे जहां उनके ड्राइविंग स्कूल हैं तो वो एक सिमुलेशन बनाते हैं, पहले एक दो दिन वहां पर उस मशीन पर सिखाते हैं, फिर असल गाड़ी पर ले जाते हैं। ऐसे ही क्या होता है, NASA के जो Astronauts होते हैं उनको भी एक प्री फ्लाइट ट्रेनिंग कराई जाती है। पहले हवा में नहीं सीधे भेज दिया जाएगा इनको, जो है इनका एक लैब होता है, टेक्सास में है, हाउस्टन में, वहां पर इस लैब में बिठाया जाएगा और वहां पर पूरा फ्लाइट जैसा ही होगा, जैसे एक कोई जेट उड़ाया जा रहा है वैसे ही रह, रहेगा, लेकिन वो एक लैब के अंदर है। तो जैसे ये पानी के अंदर लैब में सिखाया जाता है, ऐसी प्री फ्लाइट ट्रेनिंग कराई जाती है। तो दूसरी प्रक्रिया होती है। तीसरा जो होता है, इनको जंगलों में तीन दिन के लिए छोड़ दिया जाता है और ऐसा नहीं है कि वहां पर सारी सुविधाएं उनको दी जाती हैं, बहुत मूलभूत सुविधाएं होती हैं जो इनको दी जाती हैं ताकि ये तीन दिन तक जंगलों में कैसे सर्वाइव करें। कोई प्लेन क्रैश हो गया, कोई Space Mission क्रैश हो गया और ये जंगलों में अगर रहना पड़ा तो कैसे करेंगे, तो ये इनको पहले ही ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। तो इसी को जंगल में तीन दिन बिताने होते हैं, इसी को कहा जाता है ट्रेनिंग इन वाइल्डरनेस। तो ये वहां पर जंगलों में लकड़ियां इकट्ठा करना, फिर कैसे अपना भोजन की सुविधा करना, जैसे मैन वर्सेस वाइल्ड आप लोगों ने देखा होगा, टीवी पर आता है, तो ये एक रियल है, वो तो थोड़ा बनावटी होता है, इसमें इनको वाकई ऐसी परिस्थिति में छोड़ दिया जाता है और कैसे ये अपने आप को वहाँ की परिस्थितियों में ढालें, अपने आप को कैसे जिंदा रखें, कैसे सर्वाइव करें, इसकी ट्रेनिंग दी जाती है। चौथी जो ट्रेनिंग का हिस्सा होता है, इनको Spacewalk कराया जाता है, क्योंकि हमने बात करी पृथ्वी से ऊपर जाएंगे गुरुत्वाकर्षण बल बदलता जाएगा, तो पृथ्वी पर आप जिस गति से चल रहे हो वैसी वहां से तो नहीं चल सकते हो। International Space Station में जैसे अभी तीसरी बार सुनीता विलियम्स गई हैं, तो उनके पास रिकॉर्ड है, वो कई बार Spacewalk कर चुकी हैं, तो ये Spacewalk की ट्रेनिंग होती है। ये ट्रेनिंग भी कहाँ होती है, तो अमेरिका के हाउस्टन में, NASA की बात कर रहे हैं तो NASA अपने Astronauts को हाउस्टन हाउस्टन जो है टेक्सास में, वहां पर ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है। तो ये भी एक खास चीज है स्पेस वॉकिंग में जो दी जाती है। इसके अलावा इसके साथ साथ पानी के अंतर्गत भी इनको ट्रेन किया जाता है कि अगर जैसे इनका स्पेस क्राफ्ट या यान, जैसे अभी मैंने हाल ही में आपको पढ़ाया था कि स्पेस एक्स नाम की जो कंपनी है उसने International Space Station जाने के लिए एक ड्रैगन नाम का स्पेस वाहन बनाया है। ऐसी बोइंग ने भी, जिसके जरिए अभी सुनीता विलियम्स गई हैं, स्टार लाइनर। अब मान लिया जाए वो स्टार लाइनर जब वापस पृथ्वी पर आए तो पृथ्वी पर आने पर पानी में गिरेगा, तो पानी में वाटर सर्वाइवल ट्रेनिंग है कि कैसे उससे बाहर निकलना है, ये सारी चीज़ें इनको पहले ही सिखाई जाती हैं। इसके अलावा एक और चीज़ होती है कि जैसे मान लिया जाए वहां पर किसी की सांस रुक गई है, जैसे आपने कई बार देखा हो, टीवीओ पर देखा हो या आईसीयू में देखा हो, कई बार कई लोगों की हॉस्पिटल में ये होता है कि उनकी नब्स आना बंद हो जाती है, उनकी हार्ट बीट चलना बंद हो जाती है, फिर डॉक्टर उनको सीपीआर देता है। सीपीआर का मतलब होता है कार्डियो पल्मोनरी रेसिस्टेशन, रेसिसिटेशन। जो रेसिसिटेशन है इसके जरिए वापस से उनकी नब्स को, उनके ब्लड फ्लो को मेंटेन कराया जाता है और कई बार इससे पेशेंट रिवाइव कर जाता है। तो ये सारी ट्रेनिंग भी दी जाती है कि वहां पर तो कोई मेडिकल हेल्प नहीं मिलेगी, वहां पर तो कोई डॉक्टर को फोन नहीं कर सकते, कोई हॉस्पिटल जा नहीं सकते, तो ऐसी कोई विकट परिस्थिति आती है तो पूरा इनको बॉडी का मैकेनिज्म, किस तरीके से सही तौर पर भोजन लेना है, एक्सरसाइज करनी है, सारी चीज़ों का मॉड्यूल सिखाया जाता है। इसके अलावा पानी के अंदर जाने पर अंडर वाटर, एक तो भाई पानी के ऊपर सिखाया जाता है कि रेस्क्यू कैसे करना है, फिर पानी के अंदर ले जाकर एक तो लैब में चलवाया जाता है, फिर ऐसे कई यंत्र होते हैं जैसे कि कोई मान लिया जाए जेट एयरक्राफ्ट ही है, अब वो जेट एयरक्राफ्ट पानी में ही लैंड हुआ है तो उससे कैसे बाहर निकलना है, ये सारी चीज़ें भी सिखाई जाती हैं। ये अंडर वाटर एयरगेस ट्रेनिंग होती है, एलिंगटन एयरफोर्स बेस है, ये भी टेक्सास में है अमेरिका के, वहां पर सिखाया जाता है। और एक और ट्रेनिंग का इनका जो महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, जैसे आपने देखा था कि अभिनंदन जी के बारे में सुना होगा कि जब वो पाकिस्तान के अंतर्गत पाकिस्तान की भूमि में चले गए थे तो उनका प्लेन तो क्रैश हो गया था, लेकिन वो सर्वाइव कर गए थे क्योंकि प्लेन में पैराशूट भी होता है, इजेक्शन सीट भी होती है, जिसके जरिए वो लोग जो है सर्वाइव कर जाते हैं। तो ऐसे ही इनको कई तरह के रेस्क्यू, जिसको शटल रेस्क्यू ट्रेनिंग कहा जाता है, ये भी कराई जाती है। तो ऐसे आठ प्रकार की ट्रेनिंग दिलवाई जाती है ताकि Astronauts मजबूत हो सके। तो किसी भी श्रेणी के अंतर्गत यहाँ पर मैंने आपको बताया, जैसे हाइड्रो लैब ट्रेनिंग होती है, यहाँ पर जो है प्री फ्लाइट ट्रेनिंग दी जाती है, जंगलों में बिताने को कहा जाता है, फिर Spacewalk करवाया जाता है, वाटर के अंतर्गत सर्वाइवल ट्रेनिंग दी जाती है, सीपीआर वगैरह बायोलॉजिकल प्रोसेस सिखाए जाते हैं। इसके अलावा अंडर वाटर कैसे, पानी के अंदर कैसे इन स्पेसक्राफ्ट को खोलना है, तो ये एयर बेस से जुड़ा हुआ है, टेक्सास में होता है। इसके अलावा शटल रेस्क्यू ट्रेनिंग होती है। तो किसी भी प्रोसेस के अंतर्गत इंसान तब बेहतर होगा ना जब पूरी ट्रेनिंग अच्छे से करेगा। जैसे कि आप भाई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो एग्जाम की तैयारी में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है कि आपको भाई सिलेबस पता हो, प्रीलिम्स के पेपर को आपको देखना आता हो, क्या पूछा जा रहा है उसके अनुरूप आप प्रीलिम्स के सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हो, मेंस के सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सी सेट पढ़ रहे हो, मेंस के आंसर राइटिंग करते होंगे आप। साथ साथ अपनी एक पर्सनैलिटी को कैसे डेवलप करें, अपने विचारों को कैसे रखें, डिबेट कैसे करें, इंटरव्यू में कैसे बैठें, तो ये भी तो सारा एक आप ट्रेनिंग ही ले रहे हैं। तो इसी तरीके से ये भी इनको तैयार किया जाता है। तो ऐसे ही आप लोग भी अपनी प्रोसेस में हैं, तैयारी कर रहे हैं। तो जो स्टूडेंट्स इस दौर में हैं उनके लिए खास चीज़ है कि अगर आप ऑप्शनल बैचेस की तैयारी करना चाहते हैं तो 17 जून से StudyIQ Hindi माध्यम में चार ऑप्शनल बैचेस शुरू कर रहा है, जिसमें इतिहास का बैच शुरू होगा, भूगोल का बैच शुरू होगा, PSIR political science and international relations और हिंदी साहित्य। ये चार सब्जेक्ट्स में से आप कोई भी अगर ऐसा हिंदी माध्यम में पढ़ना चाहते हैं तो ये चार सब्जेक्ट्स अब हिंदी माध्यम में StudyIQ पर अवेलेबल हैं। मेरा कोड है मनीष लाइव, इसको यूज़ करके आप इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। इसकी फीस मात्र पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। आपको सिर्फ कोड यूज़ करना है ऐप या वेबसाइट पर जाकर, तो इससे आपके 500 नंबर सिक्योर हो जाएंगे। और बाकी फाउंडेशन की तैयारी के लिए आपके पास ऑनलाइन बैच है, इस ऑनलाइन बैच का आप हिस्सा बन सकते हैं। इसमें 18 बुक्स का सेट आपके घर पर डिलीवर कराया जाता है, लाइव क्लासेस मिलती हैं, सी सैट की क्लासेस मिलती हैं, करंट अफेयर्स की क्लासेस मिलती हैं। ये बैच काफ़ी Comprehensive बैच है, इसमें आपको दिल्ली आकर मेंस की तैयारी करने का मौका, इंटरव्यू की तैयारी इसमें करवाई जाती है। सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये पूरा बैच है। इसमें नोट्स, लाइव क्लासेस, एक हज़ार घंटे से ज़्यादा क्लासेस मिलती हैं, मेंटोर आपको मिलता है, एनसीईआरटी की क्लासेस मिलती हैं। तो बहुत ही शानदार बैच है ये StudyIQ IAS Hindi का, इसको आप एनरोल कर सकते हैं। बाकी इंग्लिश बैच में आपको करोल बाग आना होगा दिल्ली में, वहाँ की फीस निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। ऐसे ही आप प्रयागराज में भी हमारी ब्रांच पर जा सकते हैं, वहाँ पर भी एनरोल कर सकते हैं। वो भी ऑफलाइन बैचेस हैं, लेकिन ऑनलाइन बैच आप घर पर बैठकर ही पढ़ सकते हैं। मेरा कोड है मनीष लाइव, इसको यूज़ करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और कोई तरह की समस्या आपको आती है तो ये मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, ये मेरी इंस्टा आईडी है, ये टेलीग्राम आईडी है, कहीं पर भी आप बेहिचक क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं जो शुरुआती दौर पर कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन आपको आता है। तो आशा करता हूँ टॉपिक भी समझ में आया होगा और बाकी जानकारी भी आपको क्लियर हो, हुई होगी। इसी तरह इसे पढ़ते रहिए। हमने ये जो सीरीज़ आपके लिए शुरू करी है जिसमें साइंस के अलग-अलग टफ टॉपिक्स को आपको ईजी करके मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर, तो आशा करता हूँ ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही है तो कॉमेंट में मुझे ज़रूर बताएंगे और ध्यान रखेंगे। मिलते हैं किसी नए सत्र में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखिए। Thank you very much for watching this, have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.